आजकल skin care trends अपनी peak पे हैं हमको इतने type के influencers मिलते हैं जो अलग type के serum, creams, gels recommend करते हैं और हम सब confused हुजाते हैं कि हमें कौन सा serum और product अपने skin पे लगाना चाहिए मेरे पास मेरी OPD में इतने सारे patients आते हैं जिनके पास कम से कम 10 different तरीके के serum, sunscreen, creams रखे होते हैं लेकिन उनके skin को एक भी suit नहीं करती इसलिए ये जानना बहुत जरूरी है कि आपकी खुद की skin type कैसी है skin condition कैसी है और उसी के हिसाब से आपको अपना skin serum, moisturizer और हर कोई skin product अपने skin के लिए choose करना चाहिए आपकी skin type को क्या-क्या factors impact करते हैं सबसे पहले status of the skin barrier जो की आपकी skin को protect करता है दूसरा water content of your skin जो की आपकी skin की elasticity को impact करता है तीसरा oil content of your skin जो की आपकी skin की कोमलता को impact करता है और चौथा natural moisturizing factors जो की आपकी skin में देखता है कि क्या वो hydrated है या नहीं क्या आपका skin type हमेशा same रहता है या वो बदल भी सकता है आपका skin type कभी भी same नहीं रहता वो पूरे साल धर में बहुत बार बदलता है क्या-क्या कारण है जिसके वज़े से आपका skin type बदल सकता है सबसे पहला बदलते मौसम की वज़े से आपका skin type बदल सकता है Most commonly, summers के अंदर oily to combination skin type जादा common होता है और winters के समय में जादा common dry skin type होता है दूसरा, बढ़ते उमर के साथ आपका sebum production यानि की oil production कम होता है जिसके वज़े से आपकी skin dry जादा हो सकती है और fine lines और wrinkles जादा जल्दी develop हो सकती है तीसरा, exposure to pollution की वज़े से आपके skin type में जादा dryness आ सकती है और wrinkles भी जल्दी develop हो सकते है चौथा, hormonal changes Hormonal changes में अगर androgen hormone increase होता है तो उससे आपका skin type oily हो सकता है और आपके चहरे पे दाने भी आ सकते है पांचवा, intake of certain type of medications अगर आप कुछ तरीके की medications लेते हैं जैसे की isotretinoin वो आपके skin को dry कर सकता है अब अपनी skin type को आप कैसे determine करें सबसे पहले अपने चहरे को एक gentle skin cleanser से धो ले gentle skin cleanser जैसे की Cetaphil gentle skin cleanser या Berkowitz nourish skin cleanser धोने के बाद हलके से towel से पहुँच ले और एक room में बैठें जहां पे ना ही कोई AC हो, ना ही कोई heater हो, सिर्फ पंखा हो अब अपने चहरे को आप किसी एक tissue paper से dab करें अपने T-zone और C-zone पे 2 घंटे बाद ये T-zone और C-zone आखिर होते क्या है So T-zone include करता है आपका forehead, nose, chin और हलका सा area आपके nose के आसपास आपके cheeks का और C-zone include करता है वो area जो की आपके ears और आपके jawline के पास में है अगर आपकी skin normal होगी तो 2 घंटे बाद आपको ना ही कोई खिछावट मैसूस होगी और ना ही आपके tissue paper पे T-zone या C-zone से कोई oil दिखाई देगा अगर आपकी combination skin है तो आपका T-zone oily होगा और C-zone dry या normal होगा अगर आपकी oily skin है तो आपका T-zone भी oily होगा और आपका C-zone भी oily होगा और आपको open pores भी अपने skin पे दिखाई दे सकते हैं अगर आपका dry skin है तो आपका T-zone और C-zone दोनो dry होगा और आपको अपनी skin में थोड़ी सी किछावट भी मैसूस होगी अगर आपका sensitive skin है तो आपको अपनी skin में थोड़ी सी इचीनेस, redness भी दिखाई दे सकती है लेकिन तैसे मैंने आपको पहले बताया कि आपकी skin type permanent नहीं होती तो हो सकता है आपको ये test साल भर में बहुत बार perform करना पड़े ताकि आपको समझ में आए कि आपकी skin type एक particular time में किस type की है ताकि आप उसी हिसाब से अपने products use करें अब skin type के बारे में तो आप सब लोगों ने समझ लिया लेकिन skin condition कौन कौन से तरीके की होती है और ये आखिर होती क्या है तो तीन तरीके की skin condition हो सकती है सबसे पहले dehydrated skin condition, pigmented skin condition and mature skin condition अगर आपकी skin dull है, under eye dark circles develop हो रहे है वहाँ पे बहुत हलकी fine lines भी develop होना शुरू हो गए है और आपकी skin mildly itchy है, इसका मतलब आपकी dehydrated skin condition है अगर आपकी skin पे dark spots, perioral pigmentation, melasma, freckles या किसी भी किसम की pigmentation है इसका मतलब आपकी skin pigmented skin condition है और तीसरा, अगर आपकी skin में sagginess develop होना शुरू हो गई है और wrinkles भी develop हो रहे हैं, इसका मतलब आपकी skin mature skin condition है अब आपको अपने skin type और skin condition के हिसाब से कौन से products इस्तिमाल करने जहें Usually हम 4 type के products अपनी skincare routine में इस्तिमाल करते हैं एक face wash, दूसरा serum, तीसरा moisturizer और चौथा sunscreen मैं आपको recommend करूँगी कि face wash एक morning और एक night के लिए आपके पास दो different होने चाहिए एक आपके skin type के हिसाब से और एक आपकी skin condition के हिसाब से दूसरा serum आपको हमेशा अपनी skin condition के हिसाब से ही इस्तिमाल करना चाहिए मतलब कि अगर आपकी pigmented skin condition है तो आप ऐसा serum इस्तिमाल करें जिसके अंदर ऐसे ingredients हो जो pigmentation को कम करते हैं अगर आपकी dehydrated skin condition है तो आप hyaluronic acid rich skin serum इस्तिमाल कर सकते हैं ताकि वो आपकी dehydrated skin condition को ठीक कर सके अगर आपकी mature skin condition है तो आप retinol या bekuchuol जैसे ingredients इस्तिमाल कर सकते हैं अपने skin serum में तीसरा moisturizer moisturizer आप हमेशा अपने skin type के हिसाब से ही इस्तिमाल करें अगर आपकी oily skin type है तो आप light moisturizer इस्तिमाल करें अगर आपकी dry skin type है तो आप thick moisturizer भी इस्तिमाल कर सकते हैं चौथा sunscreen sunscreen आपको वैसा ही इस्तिमाल करना चाहिए जैसी आपकी skin type है अगर आपकी oily to combination skin type है तो आप gel based या lotion based sunscreen इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आपकी dry to normal skin type है, तो आप किसी भी तरीके की sunscreen इस्तिमाल कर सकते हैं. So I hope अब आप अपनी skin type और skin condition को identify कर पाएंगे और अपनी skin type और skin condition के हिसाब से सही products खरीब पाएंगे और इस्तिमाल कर पाएंगे. I hope आपको ये video पसंद आया होगा और अगर आपको कोई भी question हो, तो आप comment section में जरूर लिखें. Make sure आप हमें Instagram पे follow करें at Dr. Anupriya Goyal and at Berkowitz Clinic. Stay healthy, stay beautiful.